जय हिंद, आप सभी का मेरे डिफेंस चैनल पे स्वागत है। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो में तीन सबसे महत्वपूर्ण अपडेट सामने आ रही है। तो जो वीडियो की पहली अपडेट है वो इंडिया यूएस जेट इंजन की डील को लेकर आ रही है। तो अभी फिलहाल एक बहुत ही बड़ा रिपोर्ट आया है इस डील को लेकर और इस रिपोर्ट में बताया गया है कि अमेरिका के द्वारा जेट इंजन की डील को मंजूरी दे दी गई है और महज औपचारिकता ही बाकी है। तो इसके बारे में हम डिटेल से डिस्कशन करेंगे। इसके अलावा हम यह भी डिस्कशन करेंगे कि क्या Kaveriengine का एक ज़्यादा पावरफुल वेरिएंट डेवलप किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है और Kaveriengine का फ्यूचर क्या है, इसके बारे में भी हम थोड़ा सा डिस्कशन करने वाले हैं। इसके अलावा जो वीडियो की नेक्स्ट अपडेट है वो पाकिस्तान के फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट को लेकर आ रही है। तो अभी फिलहाल पाकिस्तान तुर्की के पास से TFX फाइटर यानी कि KaanvsAMCA फाइटर जेट को खरीदने वाला है। तो क्या भारत के AMCA फाइटर जेट से पहले तुर्की के जो TFX फाइटर जेट है वो पाकिस्तान को मिल सकता है? और अगर भारत से पहले पाकिस्तान के हाथ में फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट आ जाता है तो उससे पाकिस्तान को क्या बड़े फ़ायदे हो सकते हैं, इसके बारे में भी हम डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। इसके अलावा वीडियो की तीसरी update BrahMos two hypersonic cruise missile को लेकर आ रही है। तो इन तीनों ही अपडेट के बारे में वन बाय वन डिटेल से डिस्कशन करने वाला हूं। अगर आप मेरे डिफेंस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत जरूर लिखिएगा। और इसके अलावा अगर आपको मेरा डिफेंस के रिलेटेड कंटेंट अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक भी कर सकते हो और आपको डिफेंस के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो क्वेश्चन ज़रूर पूछेगा। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो को शुरू करते हैं। पिछले कुछ टाइम से जेट इंजन को लेकर रोज़ नई नई अपडेट सामने आ रही थी, पर अभी फिलहाल ऐसी रिपोर्ट सामने आ रही है कि अमेरिका के द्वारा यानी कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा जी को यह मंजूरी दे दी है कि वह भारत के साथ टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करके जेट इंजन को डेवलप कर सकता है। इसके अलावा बात करें तो जो डील साइनिंग की औपचारिकता बाकी है वो हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी अमेरिका की विजिट के ऊपर जाएंगे, तब इस डील के ऊपर फाइनल साइनिंग हो जाएगी। और इसके अलावा बात करें तो जो जी है वो भारत के साथ इस इंजन की टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करने वाली है। पर इसके अलावा सबसे बड़ा सवाल तो यह उठता है कि क्या अमेरिका ने आईपी राइट भारत को दिए या नहीं दिए। तो उस रिपोर्ट में आईपी राइट को लेकर कोई बड़ा खुलासा नहीं हुआ है। इसके अलावा इस डील के बारे में थोड़ा डिटेल से बात करें तो अमेरिका के द्वारा जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करी गई है वो अब तक की सबसे ज़्यादा टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र है, क्योंकि इससे अलावा अमेरिका ने स्वीडन के साथ और जो साउथ कोरिया है उसके साथ टीओटी ट्रांसफ़र की थी और इसके अलावा जो इंडिजिनस कंटेंट है उनका भी यूज़ करने की परमिशन दी थी, पर वह उतने लेवल पे नहीं थी जितना कि अभी भारत के साथ हो रहा है। तो अभी फिलहाल भारत 60% इंडिजीनियस कंपोनेंट का यूज़ कर सकता है इस इंजन में और इसके अलावा आगे जाके 75 तक बढ़ सकता है। तो ओवरऑल बात करें तो भारत को जेट इंजन टेक्नोलॉजी तो मिल गई है, पर भारत को आईपी राइट को लेकर भी कुछ सोचना पड़ेगा, क्योंकि आईपी राइट ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इस डील के साइनिंग होने के बाद जो जी का F four four N S six engine है वो भारत में बनना चालू हो जाएगा। पर भारत का जो स्वदेशी Kaveriengine है उसका क्या, और जो जी टी आर ई का प्लान था कि 120 किलोन्यूटन तक Kaveriengine को पहुंचाया जाए, इसके बारे में भी हम थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। तो अभी फिलहाल जो Kaveriengine है उसका ड्राई वेरिएंट तो सक्सेसफुली डेवलप हो गया है, पर अभी फिलहाल उस ड्राई वेरिएंट में अगर आफ्टर बर्नर सेक्शन को इंस्टॉल किया जाता है तो Kaveriengine है वो 75 से लेकर 76.5 किलो न्यूटन तक की थ्रस्ट को प्रोवाइड करवा सकता है। पर भी फिलहाल भारत को ज़रूरत है 85 किलो न्यूटन की, तब जाके जो Tejas mark one fighter jet है उसमें से जो जी का एफ जीरो फोर इंजन है उसको रिप्लेस किया जा सकता है। तो अभी फिलहाल Kaveriengine के साथ जी टी आर ई को बहुत सारा काम करना पड़ेगा। इसके अलावा बात करें तो अभी फिलहाल जी टी आर ई के द्वारा एक फॉरेन पार्टनर को ढूंढा जा रहा है जिसके साथ मिलकर Kaveriengine के ऊपर और भी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट किया जा सके। और रही बात 120 किलो न्यूटन वाले कावेरी जेट इंजन की, पुराना Kaveriengine का डिज़ाइन है वो 120 किलो न्यूटन के जेट इंजन के लिए काम नहीं लगने वाला है। तो जी टी आर ई को नई सिरे से Kaveriengine के ऊपर काम करना पड़ेगा अगर वह 120 किलो न्यूटन के जेट इंजन को डेवलप करना चाहते हैं तो। के अलावा बात करें तो जी टी आर ई को अपने दम पे ही जेट इंजन को डेवलप करना है तो उसको जापान की तरह ही जेट इंजन को डेवलप करना पड़ेगा, यानी कि स्टेप बाय स्टेप। तो जापान ने कैसे पहले लो पावर वाले जेट इंजन को डेवलप किया और उसको बाद में इम्प्रूव करके एक हायर थ्रस्ट वाले इंजन में कन्वर्ट किया, तो भारत को ही ऐसा करना चाहिए क्योंकि भारत के द्वारा पहले जो Kaveriengine की एक्सपेक्टेशन थी वो बहुत ही ज़्यादा थी, जिसकी वजह से Kaveriengine को कहीं ना कहीं नेगेटिव इम्पैक्ट आया। और उसके अलावा बात करें तो भारत ने अगर स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर को फॉलो किया होता तो उसका रिजल्ट कुछ अलग होता। के अलावा बात करें तो 120 किलोमीटर वाले जेट इंजन की बात तो बहुत दूर की है, पर अभी फ़िलहाल जी टी आर ई को पहले तो Tejas mark one fighter jet में से जो जी का एफ जीरो फोर इंजन है उसको रिप्लेस करने के लिए Kaveriengine को सूटेबल बनना चाहिए। उसके बाद जाकर उससे भी ज़्यादा पावरफुल इंजन के बारे में सोचना चाहिए। वीडियो की नेक्स्ट अपडेट के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो कैसे हमारे निकम्मे पड़ोसी यानी कि पाकिस्तान के पास भारत से पहले फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट आ सकता है। तो अभी फिलहाल पाकिस्तान जो अपने fifth generation fighter jet project यानी कि अजम के ऊपर काम कर रहा था वो तो कब का हजम हो गया है। फिलहाल पाकिस्तान के पास दो ऐसे रास्ते हैं जिससे पाकिस्तान एडवांस तरीन फाइटर जेट खरीद सकता है। पहला है चाइना। तो चाइना अपना फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट यानी कि जे ट्वेंटी तो पाकिस्तान को देने वाला नहीं है, पर अभी फिलहाल जो तुर्की है वो अपना T F X fighter jet Pakistan को बेच सकता है यानी कि कान फाइटर जेट। तो पहले भी तुर्की के द्वारा पाकिस्तान को एक पोटेंशियल कस्टमर तौर के ऊपर देखा गया है। इसके अलावा बात करें तो भी फिलहाल तुर्की के द्वारा अपने जो टी एफ एक्स यानी कि कान फाइटर जेट के ऊपर बहुत ही तेज़ी से काम किया जा रहा है और यह मानना है कि 2030 तक तुर्की अपना फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट बना लेगा। तो यह भारत के लिए सबसे बड़ा चिंता का विषय है क्योंकि भारत का जो A M C fighter jet है अगर सब कुछ सही रहता है और कोई भी डिले नहीं होती है तो भारतीय वायुसेना में 2033 तक A M C fighter jet शामिल हो जाएगा। पर सबसे बड़ी चिंता का विषय तो यह है कि तुर्की का जो कान फाइटर जेट है वो भारतीय वायुसेना के ए एम सी से पहले डेवलप हो जाएगा। तो एक तरह से बात करें तो पाकिस्तान के पास पैसे तो नहीं होते हैं, पर वह कुछ ना कुछ जुगाड़ करके किसी अन्य देश के पास से भीख मांग के भी हथियार को तो खरीद लेता है। और अगर तुर्की का फाइटर जेट भारत से पहले बन जाता है तो डेफिनेटली पाकिस्तान भी प्रयास करेगा कि कुछ ना कुछ करके टी एफ एक्स यानी कि कान फाइटर जेट को खरीदा जा सके। इसके अलावा बात करें तो हमसे पहले पाकिस्तान के पास फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट आ जाता है तो हमारे दोनों ही पड़ोसी देश यानी कि चाइना पाकिस्तान के पास फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट आ जाएंगे, जो कि भारतीय वायुसेना के लिए एक बहुत ही बड़ा सरदर्द बन सकती है। इसके अलावा बात करें तो तुर्की के कान फाइटर जेट में अमेरिका के एफ वन वन जीरो इंजन का यूज़ किया जाने वाला है, जो कि मैक्सिमम 130 किलो न्यूटन तक की थ्रस्ट को प्रोवाइड करवा सकता है। तो एक तरह से बात करें तो हमारे ए एम सी ए में 98 किलो न्यूटन वाले जेट इंजन लगने वाले हैं और जो कान फाइटर जेट है उसमें 130 किलो न्यूटन वाला जेट इंजन लगेगा। ओवरऑल बात करें तो भारत को कुछ न कुछ प्रयास करके ए एम सी ए को जल्द से जल्द बनाने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि अगर हमारे पड़ोसी देश के पास फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट आ गए तो हमारे पास जो रफाल का एडवांटेज है वो चला जाएगा। और पहले से ही जे ट्वेंटी नाम का सरदर्द तो भारत के ऊपर बना है और एक नया सरदर्द आता है तो भारतीय वायुसेना की मुश्किलें और भी ज़्यादा बढ़ सकती है। वीडियो की नेक्स्ट अपडेट के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं, जो कि BrahMos two hypersonic cruise missile को लेकर आ रही है। तो अभी फिलहाल ब्रह्मोस एरोस्पेस के ऑफिशियल के द्वारा मीडिया में यह बयान दिया गया है कि अभी फिलहाल BrahMos two hypersonic cruise missile के ऊपर बहुत ही तेज़ी से काम हो रहा है, जो कि जिरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल को बेस करके होने वाली है। अभी फिलहाल BrahMos two hypersonic cruise missile में लगने वाले कई सारे सिस्टम का निर्माण शुरू कर दिया गया है और जो BrahMos two hypersonic cruise missile होगी वो प्राइस में ब्रह्मोस मिसाइल से दोगुनी रहने वाली है। और इसके अलावा ब्रह्मोस एरोस्पेस का यह कहना है कि इस मिसाइल में मैक्सिमम इंडिजीनियस कंटेनर का यूज़ किया जाएगा, जिसकी वजह से इस मिसाइल की प्राइस कम से कम रहे। और इसके अलावा यह मिसाइल ब्रह्मोस मिसाइल से काफ़ी ज़्यादा रेंज रखने वाले हैं। होप आपको मेरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।